आज हम astable multivibrator सर्किट के बारे में जानेंगे। दो ट्रांजिस्टर का उपयोग करके हम एस्टेबल मल्टीवाइब्रेटर कैसे बना सकते हैं और इसका working principle क्या है, यह कैसे काम करता है, इसके बारे में हम बात करेंगे। यह एक astable multivibrator सर्किट है। जैसा हम सर्किट ड्राइंग में देखे थे, सेम वैसा सर्किट मैं यहाँ डिजाइन किया हूँ, जिसमें चार रेजिस्टेंस, दो ट्रांजिस्टर और दो capacitor, दो एलईडी का उपयोग किया गया है और इसमें ये 12 वोल्ट पावर सप्लाई है। और इसके अलावा इसमें कोई एक्सटर्नल ट्रिगर सिग्नल या कोई एक्सटर्नल पल्स नहीं दिया गया है, फिर भी यह एक पल्स जनरेट कर रहा है। तो हमारे एक फ्रेंड का रिक्वेस्ट आया था कि एक बार astable multivibrator सर्किट को भी अच्छे से एक्सप्लेन किया जाए। तो चलिए अब हम इसे समझते हैं, इसके working principle को समझते हैं कि यह काम कैसे करता है। यहाँ आप देख रहे हैं हमें दो सेक्शन दिख रहा है, एक यह एक यह। तो पहले हम एक एक करके एक सेक्शन को समझते हैं और फिर आगे बढ़ते हैं, जिससे हमें समझने में आसानी होगी। तो अभी हम कुछ इस तरह का सर्किट बनाएंगे जिसमें एक बारह वोल्ट की बैटरी है, एक ट्रांजिस्टर है npn transistor B C पाँच सौ सैंतालीस और एक एलईडी है। एलईडी का करंट कंट्रोल करने के लिए करंट लिमिट रजिस्टर लगा हुआ है। इसके बेस पे छप्पन किलो ओम का रजिस्टर है। इस रजिस्टर का वैल्यू सर्किट में क्या होगा, इसका वैल्यू हम कैसे निकालेंगे, इसके ऊपर हमने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है। यदि अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखा तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप देख सकते हो। जिसके बाद इस सर्किट को समझना आपके लिए आसान हो जाएगा। तो जब हम इस बटन को प्रेस करेंगे तो ट्रांजिस्टर के बेस पे करंट जाएगा और एलईडी ऑन हो जाएगा। जब हम रिलीज करेंगे एलईडी ऑफ हो जाएगा। और उसके बाद हमने ट्रांजिस्टर के कलेक्टर पे एक capacitor जोड़ रखा है। Capacitor का एक सिरा ट्रांजिस्टर के कलेक्टर से कनेक्ट है और दूसरा सिरा पे हम मल्टीमीटर का प्रोब लगाएंगे। जीरो से capacitor के दूसरे एंड पे वोल्टेज चेक करेंगे कि जब एलईडी ऑन होता है तब यहाँ क्या वोल्टेज आ रहा है और जब एलईडी ऑफ होता है तब यहाँ क्या वोल्टेज मिलता है। तो इस सर्किट में जब हम बटन प्रेस करते हैं एलईडी ऑन हो जा रहा है, जब रिलीज कर रहे हैं तो एलईडी ऑफ हो जा रहा है। तो यहाँ आप देख सकते हो ट्रांजिस्टर के कलेक्टर से हम capacitor का एक सिरा कनेक्ट कर रखे हैं और दूसरा जहाँ हम मल्टीमीटर का प्रोब कनेक्ट करेंगे। तो यहाँ हम अभी एक वायर को कनेक्ट करते हैं और इसमें मल्टीमीटर का पॉजिटिव प्रोब कनेक्ट किया और ये कॉमन निगेटिव है। अब हम ट्रांजिस्टर को ऑफ ऑन करते हैं और देखते हैं कि capacitor के इस पॉइंट पे कितना वोल्टेज आता है, ऑफ कंडीशन में क्या है, ऑन कंडीशन में क्या है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे जब एलईडी ऑफ है तब यहाँ दस वोल्ट के समथिंग आ रहा है। अब हम बटन प्रेस करते हैं, एलईडी को ऑन करते हैं। जब हम एलईडी को ऑन कर रहे हैं तो यहाँ zero point minus zero point eight something कुछ आ रहा है, मीन्स ये माइनस वोल्टेज आ रहा है, प्लस नहीं है।
तो अभी हम जब वोल्टेज चेक कर रहे थे तो हमने देखा कि जब एलईडी ऑन था तो यहाँ हमें माइनस ज़ीरो वोल्ट मिल रहा था, और जब एलईडी ऑफ था तब यहाँ हमें प्लस टेन वोल्ट मिल रहा था। तो ऐसा इसलिए हो रहा था क्योंकि एलईडी को पॉजिटिव सोर्स इस रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस से मिल रहा है और निगेटिव सोर्स जब हम बटन को प्रेस करेंगे तो ये ट्रांजिस्टर सैचुरेशन मोड में आएगा और यहाँ फिर निगेटिव सोर्स मिल जाएगा जिससे एलईडी ऑन होगा। जब यहाँ निगेटिव सोर्स होगा, जब एलईडी ऑन होगा तो यहाँ निगेटिव वोल्टेज होगा। निगेटिव वोल्टेज इस ट्रांजिस्टर capacitor से होते हुए capacitor के दूसरे प्लेट पे हमें निगेटिव ही मिल रहा था, और जब हम ऑफ कर दे रहे थे ट्रांजिस्टर को तो यहाँ पॉजिटिव मिल रहा था, तो यहाँ भी हमें पॉजिटिव मिल रहा था। ऐसा इसलिए हो रहा था कि capacitor एक इलेक्ट्रिक पैसिव कंपोनेंट है, हालांकि इसके दोनों प्लेट के बीच में एक डाइइलेक्ट्रिक मटेरियल लगा होता है जिससे यह करंट को पूरी तरह कंडक्ट नहीं करता, पर फिर भी कुछ परसेंटेज हमें मिल रहा था यहाँ पे। अब हम इसी सर्किट में क्या करेंगे, एक रजिस्टर कनेक्ट करते हैं, कुछ इस तरह से एक ऐसा ला के एक रजिस्टर हम यहाँ कनेक्ट करते हैं और फिर देखते हैं क्या होता है। तो अब हम यहाँ पर ये आप देख रहे हो एक रेजिस्टेंस कनेक्ट कर दिया है capacitor से सीरीज में, और अब देखते हैं अब क्या होता है। अभी जब एलईडी ऑफ है तो यहाँ एट वोल्ट नाइन वोल्ट के समथिंग दिखा रहा है। अब हम इसे प्रेस करते हैं बटन को, एलईडी ऑन हुआ और ये माइनस में चला गया, माइनस, और ये चार्ज होना भी शुरू हो गया। ये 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 चार्ज हो रहा है, ये धीरे धीरे करके चार्ज हो रहा है। जब हम बंद कर दे रहे हैं तो ये पॉजिटिव वोल्ट हो जा रहा है। तो जब एलईडी ऑफ है तो यहाँ टेन वोल्ट के समथिंग दिखा रहा है, और जैसे ही हम एलईडी को ऑन करते हैं ये माइनस से प्लस की ओर धीरे धीरे चार्ज होने लग जा रहा है। तो अभी हमने ब्रेडबोर्ड पे देखा, जैसे हम बटन को प्रेस करते हैं यहाँ निगेटिव वोल्ट आता है और उसके बाद वो चार्ज होना शुरू हो जाता है, फिर पॉजिटिव में आ जाता है। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए कि जब हम बटन को प्रेस करते हैं तो यहाँ निगेटिव सोर्स मिलता है इस capacitor को और यहाँ से पॉजिटिव सोर्स मिलता है। देखें तो यह एक आरसी नेटवर्क सर्किट जैसा दिख रहा है, जिसका फॉर्मूला आता है time equal R into C. तो इस हिसाब से हम इसका टाइमिंग भी निकाल सकते हैं चार्जिंग का। तो यहाँ से इसे निगेटिव सोर्स मिला और यहाँ से पॉजिटिव सोर्स मिला। तो स्टार्टिंग में तो ये जीरो ही था, माइनस में था, माइनस से, और जैसे ही इसको करंट मिलता गया मिलता गया चार्ज होते होते यह प्लस में चला गया। तो अब हम एक सेम सर्किट दूसरा बनाए हैं जिसमें एक रजिस्टर, एलईडी और ट्रांजिस्टर है। इस ट्रांजिस्टर के बेस पर अब हम यहाँ से जो हमें सिग्नल मिल रहा है इसको ले जाके हम इसके बेस पे कनेक्ट कर दे रहे हैं। अब क्या होगा, जब ये स्विच ओपन है तो यहाँ पॉजिटिव वोल्ट होगा, यहाँ भी पॉजिटिव आएगा, जिससे ये एलईडी ऑन रहेगा। और जैसे ही हम इस बटन को प्रेस करेंगे तो स्टार्टिंग में तो यहाँ माइनस वोल्टेज आएगा, जिससे पिछले वीडियो में हमने देखा था कि किसी भी ट्रांजिस्टर को ऑन करने के लिए उसके बेस पर 0.7 वोल्ट से ज़्यादा वोल्टेज अप्लाई करना होता है, तभी जाकर ट्रांजिस्टर ऑन होता है। तो यहाँ जैसे हम बटन को प्रेस करेंगे यहाँ माइनस वोल्ट जाएगा, माइनस वोल्टेज के कारण ये एलईडी ऑफ हो जाएगा। और जैसे ही धीरे धीरे चार्ज होते होते 0.7 वोल्ट से ज़्यादा क्रॉस करेगा उसी समय ये एलईडी ऑन हो जाएगा। अब हम इस एनिमेशन के ज़रिए समझते हैं। यहाँ Q1 transistor के बेस पर जो स्विच लगा है अभी वह ओपन है और Q2 transistor के बेस को R3 register से करंट मिल रहा है, जिससे हमारा L2 LED glow कर रहा है। अब हम स्विच को ऑन करते हैं, capacitor चार्ज हो रहा है और Q2 transistor के बेस पर निगेटिव वोल्टेज आ रहा है और L2 LED off है। और जैसे ही capacitor फुल चार्ज हो गया हमारा दोनों एलईडी ग्लो कर गया। Q1 transistor के बेस पर भी पॉजिटिव आ रहा है और Q2 transistor के बेस पर भी पॉजिटिव है। तो यहाँ पर हम अपने सर्किट ड्राइंग के जैसा सर्किट बना लिए हैं ब्रेडबोर्ड पे। इस ट्रांजिस्टर का बेस इस स्विच से कंट्रोल होगा और इस capacitor से इसके बेस पे अभी सप्लाई जा रहा है, जिसके कारण ये ऑन है। और जैसे ही हम बटन को प्रेस करेंगे तो देखते हैं क्या होता है। ये प्रेस किया, रेड एलईडी बंद हुआ और ये जैसे ही चार्ज हो गया 0.69 वोल्ट जैसे ही पहुंचा ये ये एलईडी फिर से ऑन हो गया। फिर से एक बार जैसे ही हम प्रेस करते हैं एलईडी बंद हो रहा है और ये जैसे ही फुल चार्ज हो रहा है एलईडी फिर से ऑन हो जा रहा है। तो अब हम यहाँ क्या करते हैं कि जैसा capacitor हम इस ट्रांजिस्टर के कलेक्टर से कनेक्ट किए हैं वैसा सेम हम एक capacitor और यहाँ लगा लेते हैं। ये capacitor थोड़ा ड्राइंग टेढ़ा मेढ़ा हो रहा है। तो अब हमने यहाँ पर भी एक इस ट्रांजिस्टर के कलेक्टर से capacitor को कनेक्ट किया है जो दूसरे ट्रांजिस्टर के बेस पर कनेक्टेड है। तो यहाँ अब क्या होगा, जो एक्टिविटी यहाँ हो रहा था सेम एक्टिविटी यहाँ भी होगा। जैसे ही ये ट्रांजिस्टर ऑन होगा तो स्टार्टिंग में तो इसके बेस पर जीरो ही जाएगा और जैसे ही धीरे धीरे चार्ज होगा और चार्ज होकर जीरो पॉइंट सेवन वोल्ट से ज़्यादा होगा तो ये ट्रांजिस्टर ऑन हो जाएगा। और जैसे ही ये ये ऑन होगा फिर वही ये यहाँ पे जीरो वोल्ट देगा और धीरे धीरे ये चार्ज होगा और जैसे ही ये जीरो पॉइंट सेवन वोल्ट से ज़्यादा होगा तो ये ट्रांजिस्टर ऑन होगा, ये बंद होगा और यही साइकिल कंटिन्यू चलता रहेगा। तो फाइनली अब हम इस सर्किट को ब्रेडबोर्ड पे बनाएंगे जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है। हम अपने सर्किट में जो रेजिस्टेंस यूज किए हैं वो छप्पन किलो ओम्स का है और capacitor दस माइक्रोफैराड का। तो रेजिस्टेंस को हम ओम्स में लिखेंगे तो छप्पन हज़ार ओम्स होगा और माइक्रोफैराड को फैराड में लिखेंगे तो zero point zero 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 one zero. तो हमारा टाइम आएगा सेकेंड में ज़ीरो पॉइंट फाइव सिक्स सेकेंड और मिली सेकेंड में फाइव हंड्रेड सिक्सटी मिली सेकेंड। तो चलिए अब हम इसे ब्रेडबोर्ड पे इस सर्किट को बनाते हैं और इसका वेव फॉर्म ऑसिलोस्कोप से चेक करते हैं। तो यहाँ हम ऑसिलोस्कोप के एक नंबर चैनल को ट्रांजिस्टर के कलेक्टर के साथ कनेक्ट किए हैं और दो नंबर चैनल को ट्रांजिस्टर के बेस के साथ कनेक्ट किए हैं, जो capacitor का चार्जिंग डिस्चार्जिंग दिखाएगा। और चैनल नंबर एक एलईडी ऑफ ऑन हो रहा है ये दिखाएगा। तो चलिए अब हम इसे एक बार स्टॉप करते हैं और फिर देखते हैं।
तो यहाँ हम देख रहे हैं जैसे ही capacitor माइनस की ओर गया, ट्रांजिस्टर का कलेक्टर हाई हो गया, मीन्स एलईडी को ऑफ कर दिया। और जैसे ही फिर चार्ज होते होते 0.7 वोल्ट रीच किया, ट्रांजिस्टर का कलेक्टर लॉक हुआ और एलईडी को ऑन कर दिया। तो चलिए अब हम एक बार इस चैनल वन का on off timing period measure करते हैं। चैनल वन और टाइम और पीरियड। तो यहाँ हम देख रहे हैं पाँच सौ बासठ मिली सेकेंड से 650 मिली सेकेंड है, जबकि हमारा कैलकुलेशन आया था 0.56 मीन्स 560 मिली सेकेंड। ये एक्यूरेट क्लोज, पूरा क्लोज नहीं है पर लगभग सही है।